जय हिंद friends, welcome to Centurion Defence Academy. कल रात को जब मैं न्यूज़पेपर्स पढ़ रहा था तो एक बहुत शॉकिंग न्यूज़ मेरे सामने आई और वो न्यूज़ थी कि आठ एक्स नेवी ऑफिसर्स को Qatar अथॉरिटीज़ ने कैपिटल पनिशमेंट देने का फैसला दिया है, यानी कि उनको सजाए मौत दी जाएगी, ऐसा फैसला दिया है Qatar अथॉरिटीज़ ने। ये बहुत शॉकिंग न्यूज़ है हमारे लिए, क्योंकि हम डिफेंस एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो इस लिहाज से ये न्यूज़ हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। आपको ये बात पता होना चाहिए कि आजू-बाजू कंट्रीज में इंडियन सिटीजन के साथ क्या चीज़ें हो रही हैं, और ख़ासकर जब डिफेंस पर्सनल के साथ कोई चीज़ हो रहा है तो उसके लिए आपको आंखें खुली रखनी चाहिए और बहुत ज़बरदस्त तरीके से प्रिपेयर करना चाहिए। इस बात को ध्यान में रखते हुए हम ये वीडियो प्रिपेयर कर रहे हैं जिसमें मैं इस इशू को बहुत डिटेल से आपको समझाऊंगा। ओके, सबसे पहले मैं आपको मैप दिखा देता हूं एग्जैक्टली जो Qatar है ये कहां पर है। सबसे पहले तो Qatar की जो कैपिटल है इसका नाम है दोहा। ओके, अगर इंडिया से कंपेयर करें Qatar का कि Qatar कितना बड़ा या कितना छोटा है तो आपको पता चलेगा कि एक बिंदी जैसा है Qatar. Qatar भारत से बहुत छोटा है। ओके, भारत से दो सौ चौरासी गुना 284 टाइम्स छोटा है Qatar. अगर आपको यूपी का एरिया पता हो तो आप एक और अनुमान लगा पाएंगे कितना ज्यादा छोटा है। ये तो स्केल पे मैप नहीं है, ये मैप जो आपकी स्क्रीन के सामने दिख रहा है स्केल पे नहीं है, तो इसमें बहुत बड़ा Qatar दिखाई दे रहा है। ओके, यूपी का एरिया दो लाख तिरालीस हजार स्क्वायर किलोमीटर है, जबकि Qatar का एरिया साढ़े ग्यारह हजार स्क्वायर किलोमीटर है। इसका मतलब है यूपी से बहुत बहुत ज्यादा छोटा है Qatar. ओके, लेकिन इतना छोटा होने के बावजूद भी Qatar इतना ज्यादा इन्फ्लुएंशियल क्यों है, क्यों इतना ज्यादा रिच है? इसका मेन रीजन क्या है? इसका मेन रीजन है यहाँ पर अच्छा खासा पेट्रोल पाया जाता है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पाए जाते हैं। ओके, तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पाए जाने की वजह से Qatar बहुत रिच है, one of the richest countries में आता है। ओके, यहाँ पर बहुत सारी कंपनियों ने अपना इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, पैसे लगाए हुए हैं, बहुत ज़्यादा यहाँ पे माइनिंग का जो है खनन चल रहा है, जिसके चलते Qatar दिन ब दिन रिच होते चला जाता है। और अगर आप लोगों को आईपीएल में इंटरेस्ट होगा तो भी आपने Qatar का नाम कई बार सुना होगा। ओके, तो Qatar बहुत सारी वजहों से न्यूज़पेपर्स में रहता है, अपने डिसीजन के चलते भी न्यूज़पेपर्स में रहता है। अभी जो डिसीजन लिया गया, खासकर जो मिडिल ईस्ट कंट्रीज हैं, वहां पे क्या होता है, जब भी कोई डिसीजन लिया जाता है तो उसको बहुत जल्दी से इंप्लीमेंट करते हैं वो लोग। तो अभी जो आठ नेवी पर्सनल्स हैं उनको जो सजाए मौत दी गई है, इसमें भारत सरकार को कोई भी आइडिया नहीं है कि किस चीज के लिए, किस पर्टिकुलर चीज के लिए जो है हमारे आठ एक्स नेवी ऑफिसर्स को सजा दी गई है। भारत सरकार को कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, चार्जशीट क्या फाइल हुई कोई पता नहीं है, किसी जो आठ लोग गए उनके घर वालों को कोई आइडिया नहीं है कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है।
लेकिन Qatar गवर्नमेंट ने डिसीजन दे दिया। अब ये भारत की सॉवेनिटी के लिए भी बहुत बड़ी खतरा है कि ऐसे मतलब मतलब भारत का तो एग्जिस्टेंस वाली बात आ गई, आप हमारे नागरिकों को पकड़ के ऐसे कैसे फैसला दे देंगे, ये बहुत बड़ी बात है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत प्रोएक्टिवली इस बात को देख रही है। और इससे पहले भी एक केस आया था, कुलभूषण जाधव का केस, उसको भी हम लोग बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है आपके लिए। अगर आप एनडीए फर्स्ट 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो Centurion Defence Academy आपके लिए लेकर आया है एक क्रैश कोर्स। इस क्रैश कोर्स में आप ऑनलाइन या ऑफलाइन एडमिशन ले सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया, जब भी कोई कंट्री न्यूज़पेपर्स में रहे तो बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाइए। खासकर दो कंट्री मैंने बताया, Qatar और यूनाइटेड अरब अमीरात, बहुत इंपॉर्टेंट है। नाउ सबसे पहले फोकस करते हैं Qatar का एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ है। आप देख रहे हैं स्क्रीन के सामने, इधर आप देख रहे होंगे सबसे कॉर्नर साइड में सऊदी अरेबिया है। सऊदी अरेबिया ही एक कंट्री है जिससे Qatar का बॉर्डर लगता है। ओके, Qatar का लैंड बॉर्डर सिर्फ सिर्फ एक कंट्री से लगता है, that is Saudi Arabia. Okay, इसके अलावा दो इंपॉर्टेंट कंट्री और हैं, एक तो है यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात, उसके अलावा है बहरीन। ओके, यहाँ सी बॉर्डर लगता है Qatar का। मैंने पहले ही बता दिया Qatar की जो कैपिटल है वो है दोहा। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट गल्फ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है इस रीजन में, that is Persian gulf. तो ये कुछ एक इंपॉर्टेंट लोकेशन है जिनको आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। मैं बार बार आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, जब भी कोई कंट्री न्यूज़पेपर्स में रहे तो उसके आजू बाजू के कंट्री जितने भी हैं बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाइए, ताकि एग्जाम में जो कि इनसे क्वेश्चंस आने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहती है, ताकि आपके क्वेश्चंस गलत ना हो। ओके, इस बात को ध्यान में रखते हुए आप हमेशा प्रिपरेशन करेंगे। नाउ Qatar की बात कर लेते हैं, इस पूरे इशू की बात करते हैं। क्या कुछ मैटर था, क्यों हमारे नेवी पर्सनल्स को, एक्स नेवी पर्सनल्स को जो है Qatar ने मौत की सजा सुनाई। नाउ सबसे पहली बात यह है कि इंडिया के बहुत सारे लोग जो हैं वो Qatar, यूएई, सऊदी अरेबिया में काम करते हैं, बहुत सारे रीजन से। अभी जो हमारी नेवी पर्सनल्स हैं, ये आठ नेवी पर्सनल्स एक्चुअली एक प्राइवेट फर्म है अल दहरा करके, वहां पर ये अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। ये कंसल्टेंसी सर्विस है जो कि खासकर Qatar मिलिट्री को ट्रेन करती है। अब ये आठ एक्स नेवी जो ऑफिसर्स हैं ये ऑलरेडी Indian government में सर्व कर चुके हैं। तो Qatar को लगता है कि ये लोग ये लोग जो हैं, जो ये नेवी ऑफिसर्स हैं, इन्होंने फिलिस्तीन और इसराइल के वॉर में इसराइल को बहुत सारे स्पाई इनपुट प्रदान किए हैं। मतलब जासूसी की है किसकी? जासूसी की है Qatar की। Qatar की जासूसी करके इन्होंने सारी इंफॉर्मेशन पास की है Israel को। इसी के चलते इसी के चलते जो Qatar है, Qatar ने इनको अभी सजाए मौत देने का फैसला दिया है। फैसला इंप्लीमेंट नहीं हुआ है, सिर्फ फैसला दिया गया है। अब इस पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत प्रोएक्टिवली सामने आई है, क्योंकि जब भी अपने सिटीजन की बात आती है, अपने नेवी पर्सनल की बात आती है, चाहे वो कुलभूषण जाधव वाला मामला हो, बहुत इंपॉर्टेंट केस है, आगे डिस्कस करेंगे, चाहे वो कुलभूषण जाधव वाला मैटर हो, चाहे विंग कमांडर अभिनंदन वाला मैटर हो, बहुत प्रोएक्टिवली हमारी गवर्नमेंट इस चीज़ पे फोकस कर रही है। ओके, तो अभी ये जो एक्स नेवी ऑफिसर्स थे, इन पर किस चीज़ का आरोप लगा? इन पर आरोप लगा स्पाई का। क्या होता अगर Indian Navy ऑफिसर्स होते? एक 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 सिनेरियो अज्यूम कीजिए कि क्या होता, ये तो एक्स नेवी ऑफिसर्स हैं, अगर कोई Indian Navy ऑफिसर्स के साथ ऐसा कुछ होता तो तुरंत क्या गवर्नमेंट कदम उठा सकती है या उठाती? हालांकि गवर्नमेंट के लिए चाहे वो नेवी पर्सनल हो, चाहे डिफेंस पर्सनल हो, आर्मी पर्सनल हो या कोई कॉमन सिटीजन हो, Indian government के लिए सब बराबर हैं, सबकी लाइफ की वैल्यू एकदम बराबर है, किसी की लाइफ की वैल्यू कम या ज्यादा नहीं है। हमारे जब सिटीजन की बात आती है तो ज्यादा ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आर्टिकल 21। ओके, बट अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा विंग कमांडर अभिनंदन के बारे में। विंग कमांडर अभिनंदन एक ऑपरेशन के दौरान पाकिस्तान में जाके जो है उनका जो आ, एक फाइटर जेट था वो क्रैश कर गया, पाकिस्तान में जाके गिरे। तुरंत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आई बहुत प्रोएक्टिवली और तुरंत कुछ दिन के अंदर ही विंग कमांडर अभिनंदन को वापस लाया गया। ठीक है, तो जब नेवी पर्सनल्स, डिफेंस पर्सनल्स की बात आती है तो बहुत प्रोएक्टिवली गवर्नमेंट आगे बढ़ती है। हालांकि सिटीजन के मामले में भी बहुत जबरदस्त तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आगे आती है। कुलभूषण जाधव के मामले में बहुत जबरदस्त तरीके से इंडिया ने कोशिश करी, बट पाकिस्तान ने उनको फांसी दे दी, वो एक अलग बात है। बट यहां पे मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं कि इस टाइम जितने भी केसेस हो रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत जबरदस्त तरीके से, खासकर Ministry of External Affairs बहुत जबरदस्त तरीके से इन सभी मैटर पर नजर रखती है। अभी जो Qatar में चीजें हुई, हमको कुछ भी नहीं पता है किस चीज के लिए, चार्जशीट भी नहीं हमको पता है कि किस चीज के लिए चार्जशीट फाइल की गई है, क्या लिखा हुआ है एग्जैक्टली हमें नहीं पता है। खैर, इस मैटर को थोड़ा और रिफाइन करते हैं। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि ये जो आठ नेवी पर्सनल्स थे, नेवी ऑफिसर्स थे, ये Al Dahra global technologies and consultancy services में अपनी सेवा प्रदान करते थे आफ्टर रिटायरमेंट। एक प्राइवेट फर्म है जो कि ट्रेनिंग और उससे रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड करती है Qatar आर्म फोर्सेस को। ओके, अब एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कुछ इंपॉर्टेंट जो पर्सनल्स हैं, जिससे आठ लोग हैं, उनमें से एक बड़े इंपॉर्टेंट पर्सन है, उनके बारे में आप थोड़ा सा जान लीजिए। ये इमेज देखिए, अगर आपने कहीं फोटो देखा हो तो आप बताइए कमेंट सेक्शन में किसकी इमेज है।
ओके, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हैं और इनको 2019 में प्रवासी भारतीय सम्मान से भी सम्मानित किया गया है। इनका नाम था नेवल कमांडर पूर्णेंदु तिवारी। पूर्णेंदु तिवारी जी, इनको 2019 में भारत सरकार के द्वारा से प्रवासी भारतीय सम्मान 2019 से सम्मानित किया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी, इनको भी सजाए मौत दी गई। इसके अलावा सात और लोग हैं जिनको सजा दी गई। सबका नाम बहुत जरूरी नहीं, बट आप गूगल कर सकते हैं। ओके, इन लोगों को अगस्त 2022 से, अगस्त 2022 से ही इनको जो है कैद में करके रखा गया है Qatar गवर्नमेंट के द्वारा, और अब तक एक साल से ज्यादा का वक्त हो गया, Qatar गवर्नमेंट ने ना कोई चार्जशीट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ शेयर की, ना इनके परिवारजनों के साथ शेयर की, और अचानक से ऐसा फैसला दे दिया। तो जाहिर सी बात है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चुप नहीं बैठेगी। उन्होंने बहुत सारे स्टेटमेंट जारी किए जो हम आगे देखने वाले हैं। ओके, तो जो इनके खिलाफ चार्जशीट फाइल की गई उसको पब्लिक ना करना एक बहुत बड़ा सवाल उठाता है इस मैटर पे। बहुत बारी ऐसा होता है कि चूंकि अब ये लोग पब्लिश कर देंगे, जैसे कुलभूषण जाधव के मैटर में यही हुआ था कि उन्होंने चार्जशीट फाइल ही क्या करी इस बात को लेकर कोई क्लियरिफिकेशन नहीं दिया, और हमको काउंसिल सर्विसेज भी प्रोवाइड करने की अनुमति नहीं दी गई कि हम किसी वकील को भेजें पाकिस्तान में, वो अपने लिए कुलभूषण जाधव या कोई भी व्यक्ति फंसा है उसके लिए अपना पक्ष रखे। अगर पक्ष रखने का मौका देंगे तो जाहिर सी बात है एक्सपोज हो जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए कभी कोई और गवर्नमेंट जो इस प्रकार के फैसले देती है जल्दी हमारे लोगों को उनसे मिलने नहीं देती है। यही मैटर इन आठ नेवी पर्सनल के साथ हो रहा है अभी फिलहाल के लिए। आगे क्या होता है जैसा जैसा अपडेट मिलेगा मैं आपको बताता रहूंगा। खैर फिलहाल के लिए इतना ही अपडेट है, ना चार्जशीट का पता है और क्या चार्जेस लगे हैं उसका भी कोई भी आइडिया नहीं है, ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ना ही इनके घर परिवार वालों को। ओके, नाउ इस बात को ध्यान में रखते हुए Ministry of External Affairs ने बहुत सारे स्टेटमेंट जारी किए हैं। उन स्टेटमेंट्स में आप यहाँ पे स्क्रीन के सामने दिया हुआ है कि बहुत शॉक्ड है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस प्रकार की डेथ पेनाल्टी जो दी गई है। हम इस जजमेंट के डिटेल में जाएंगे, तह तक जाएंगे और हम जितनी संभव हो सकेगी मदद प्रोवाइड करेंगे। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा है, वो है काउंसलर एंड लीगल असिस्टेंट असिस्टेंस। अब होता क्या है, जब भी कोई नॉन डिप्लोमेटिक यानी कि कोई सिटीजन, डिप्लोमेटिक नहीं, डिप्लोमेट नहीं, जब कोई सिटीजन किसी दूसरे देश में किसी चीज के चलते फंसता है, ठीक है, उसके ऊपर किसी प्रकार का केस होता है, तो उस केस से निपटने के लिए एक कन्वेंशन बनाया गया था 1963 में, और उस कन्वेंशन का नाम था वियना कन्वेंशन। इस कन्वेंशन के अंतर्गत क्या करते हैं, काउंसलर एक्सेस प्रोवाइड करते हैं, डिप्लोमेट नहीं देते हैं, काउंसलर एक्सेस प्रोवाइड करते हैं। आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अभी यहाँ पे जो लिखा हुआ है काउंसलर असिस्टेंस, ये एक्चुअली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कह रही है कि हम काउंसलर असिस्टेंट प्रोवाइड करेंगे इन आठ नेवी ऑफिसर्स को। ओके, आठ नेवी ऑफिसर्स को हम अपना पक्ष रखेंगे या उनका पक्ष Qatar गवर्नमेंट के सामने रखेंगे। क्यों दे रहे हो सजा, किस लिए दे रहे हो, कौन से केसेस आए, क्या कोई गड़बड़ी तो नहीं हुई, कुछ कंफ्यूजन तो नहीं हुआ जिसके चलते आपने इनको जो है डिसीजन ऐसा ऐसा फैसला आपने दिया है। इसके लिए हम काउंसलर एक्सेस प्रोवाइड करते हैं। खैर क्या है, इसको थोड़ा सा मैं आपको डिटेल से समझाने की कोशिश करता हूं। आपके स्क्रीन के सामने जिनका इमेज है, इनका नाम क्या है, बहुत ज्यादा न्यूज़पेपर्स में थे 2016-17 के दौरान। बताइए क्या नाम है इनका? इनका नाम है कुलभूषण जाधव। कुलभूषण जाधव अरेस्ट किए गए थे मार्च 2016 में पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत से। पाकिस्तान ऑफिशियल्स ने कुलभूषण जाधव पर आरोप लगाया कि ये इलीगली ईरान के थ्रू बलूचिस्तान में इंटर किए हैं और इनको अरेस्ट कर लिया। ये एक एक्स नेवी ऑफिसर थे, कुलभूषण जाधव जी एक एक्स नेवी ऑफिसर थे, ऑफिसर थे। अब इनको पकड़ लिया, 2017 बहुत केस चला। उसके बाद हमने कोशिश किया कि हम इनको एक वियना कन्वेंशन के अंतर्गत काउंसलर एक्सेस प्रोवाइड करेंगे। काउंसलर एक्सेस क्या होता है? वियना कन्वेंशन के अंतर्गत 1963 के अंतर्गत एक प्रोविजन दिया गया है आर्टिकल 43 के अंतर्गत, 43, 32 बहुत सारे आर्टिकल्स हैं, वो जानने की जरूरत नहीं है आपको। इसके अंतर्गत एक प्रोविजन है, प्रोविजन ये है कि हम एक काउंसल प्रोवाइड करेंगे। काउंसल का मतलब एक व्यक्ति प्रोवाइड करेंगे, वो व्यक्ति जाएगा और नॉन डिप्लोमेटिक व्यक्ति के लिए वहां पर केस लड़ेगा, उनके पक्ष को रखेगा। ठीक है, ये डिप्लोमेट नहीं होंगे, ठीक है, कोई फॉरेन डिप्लोमेट, इंडिया का कोई डिप्लोमेट नहीं होगा, सिर्फ एक वकील होंगे जो इस व्यक्ति का जिन, जिनके ऊपर केस किया गया है उनका पक्ष रखेंगे सामने वाले कंट्री में। अब जो कुलभूषण जाधव वाला जो केस हुआ था उसमें काउंसलर एक्सेस प्रोवाइड ही नहीं किया था पाकिस्तान ने, जबकि वियना कन्वेंशन 1963 साफ-साफ ये बात कहता है जब भी नॉन डिप्लोमेटिक व्यक्ति किसी प्रकार से किसी दूसरे देश में अगर सजा पाता है तो उसके लिए काउंसलर एक्सेस अनिवार्य है, मैंडेटरी है, उसका राइट है। बट पाकिस्तान ने नहीं किया। Qatar क्या करता है ये देखने वाली बात होगी। ओके, तो अभी ये जो हमारे आठ नेवी ऑफिसर्स जो फंसे हैं स्पाई के केस में, उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने काउंसलर एक्सेस देने की जो है घोषणा करी है, डिक्लेरेशन किया है। जजमेंट को पहले सामने लाने दीजिए, उसके बाद काउंसलर एक्सेस हम प्रोवाइड करेंगे, ऐसा Ministry of External Affairs ने कहा है। तो ये ओवरऑल मैटर था जो अभी आठ नेवी ऑफिसर्स के साथ हो रहा है Qatar में। एज अ डिफेंस एस्पिरेंट हमें बहुत डिटेल से पता होना चाहिए इस मैटर में क्या कुछ चीज़ें हो रही हैं। I hope कि मैं आपको समझा पाया हूं कि क्या कुछ चीज़ें चल रही हैं Qatar में इंडियन एक्स नेवी ऑफिसर्स के साथ। अगर आपको लगता है कि वीडियोस बेनिफिशियल हैं तो please let me know in comment section. मैं ऐसी ढेर सारी वीडियोस आपके लिए लाता रहूंगा। Thank you so much for watching, have a nice day.
क्या आप भी एस्पायर करते हैं इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में ऑफिसर पद पर सिलेक्शन पाने के लिए? अपनी मंजिल को आसान बनाएं Centurion Defence Academy के साथ वह हिस्सा बने हमारे माउंटेन ऑफ सिलेक्शंस का। Screening test, psychology test, personal interview, GTO, conference, CPSS का कंप्लीट गाइडेंस एवं इंडिविजुअल एंड पर्सनलाइज्ड फीडबैक ले इंडिया के most trusted and favourite SSB panel mentor से और इंश्योर करें अपने रिकमेंडेशन एंड सेल्फ कॉन्फिडेंस को अपनी अपकमिंग एसएसबी के लिए।